हेलो दोस्तों, पावर सिस्टम लेक्चर सीरीज़ का ये अपना सेगमेंट फर्स्ट का थर्ड लेक्चर है और आज हम चर्चा करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के बारे में। तो आज के लेक्चर में जो हमने फर्स्ट इंट्रोडक्शन में भी और फर्स्ट लेक्चर के अंदर भी आपको पावर सिस्टम ओवरव्यू में बताया था कि जिस तरह से पहले आपका जनरेशन होता है, फिर ट्रांसमिशन के मैंने दो फॉर्म आपको बताए थे। एक ट्रांसमिशन होता है आपका ट्रांसमिशन लेवल और दूसरा होता है सब ट्रांसमिशन लेवल। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि एक आता है आपका प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन और एक सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन। तो वहाँ पर जो हमने डिस्ट्रीब्यूशन की चर्चा जो की थी उसमें सिर्फ हमने देखा था वोल्टेज लेवल्स को कि कितनी वोल्टेज लेवल पे हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। आज हम देखेंगे कि डिस्ट्रीब्यूशन के कौन-कौन से टाइप होते हैं, एसी डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ यूज़ होता है, डीसी डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ यूज़ होता है, तो इस तरह के, और फीडर क्या है, सर्विस मेन क्या होती है और डिस्ट्रीब्यूटर क्या है, तो इन सब बेसिक वर्ड्स का मीनिंग भी जानेंगे और इसके बाद हम इसका जो न्यूमेरिकल किस तरह के यहाँ पर बन सकते हैं तो उस तरह के टॉपिक्स की भी यहाँ पे चर्चा करेंगे। बाकी क्वेश्चंस जैसा कि मैंने बताया था सेगमेंट वन जो आपका कंप्लीट हो जाएगा तब हम इसकी चर्चा करेंगे, क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले हम आपके सिंपल डायग्राम से। पहले हम एक ब्लॉक डायग्राम से समझते हैं आज के टॉपिक को। ये आपकी जो है पावर आ रही है, पावर कहाँ से आ रही है? ये सब ट्रांसमिशन लेवल से, यानी कि मैं अब ट्रांसमिशन लेवल को नहीं दिखाऊंगा, मैं बता रहा हूँ डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को। तो मैं ट्रांसमिशन के बाद जो पावर आपकी आ रही है उस पावर को यहाँ पे मैंने शो किया है। उसके बाद जो आपका आता है वो आता है आपका, जिसको मैंने बोला था प्राइमरी, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन बोल दिया था जिसको। तो ये आपका एक तरह से क्या है, सब स्टेशन है। सब स्टेशन, सब स्टेशन का मीनिंग क्या है, यहाँ पे आपके सी टी, बी टी, आपके ट्रांसफार्मर, थ्री फेज ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं। और ये जो सब स्टेशन है किस तरह का होगा, स्टेप डाउन वाला होगा, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन में हम वापस क्या होते हैं, स्टेप डाउन करते हैं। ये हम आप, मैंने आपको ओवरव्यू में बताया था। तो ये हो गया आपका, यहाँ पे हम लिख सकते हैं स्टेप डाउन, ठीक है। अब सब स्टेशन से जो लाइन आती है, डिस्ट्रीब्यूशन एंड की तरफ जो लाइन जा रही है, ट्रांसमिशन के बाद जो सब स्टेशन आया उसके बाद जो लाइन आ रही है, उस लाइन को जो नाम दिया गया है वो है आपका प्राइमरी फीडर। इसको हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी फीडर बोलेंगे। अब प्राइमरी फीडर के बाद जो ये फीडर की लाइन होती है ये कहाँ पर जाती है आपकी, कुछ कनेक्शंस तो प्राइमरी फीडर से भी होते हैं, बट उन कनेक्शंस को अभी हम नेग्लेक्ट कर देंगे। अभी हम इनकी जो मैथमेटिकल स्टडी करेंगे तो वहाँ पे हम वोल्टेज करंट की बात करेंगे, तो हम क्या मान के चलते हैं, जो प्राइमरी फीडर है उससे आप कोई सप्लाई नहीं दे रहे हो, ठीक है। यहाँ पे कोई टैपिंग नहीं है। टैपिंग का मीनिंग क्या है, जैसे आपके घर के बाहर जो आपकी थ्री फेस और एक न्यूट्रल वायर जा रहा है, तो आप कनेक्शन कैसे लेते हो, किसी एक फेस से कनेक्शन उठाया और एक न्यूट्रल से कनेक्शन उठाया। और अगर आप थ्री फेस कनेक्शन ले रहे हो तो आप तीनों फेस से कनेक्शन लेते हो, यही करते हैं। तो उस कनेक्शन लेने को ही बोलते हैं हम टैपिंग करना। तो प्राइमरी फीडर पे कोई टैपिंग नहीं होती है। अब प्राइमरी फीडर के बाद जो आपका आता है वो आता है, जैसा आपने घर के आसपास देखा होगा, एक पोल माउंटेड, यानी कि इस तरह के पोल्स होते हैं, और उस पोल्स पे क्या होता है, आपका ट्रांसफार्मर बना होता है। इस तरह की स्ट्रक्चर आपने देखी होगी, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पोल माउंटेड ट्रांसफार्मर। तो प्राइमरी फीडर जो आपका होगा वो किससे कनेक्ट होगा, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से कनेक्ट होगा। और वो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर कौन सा है, पोल माउंटेड टाइप का होता है। यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर। अब ये जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है किस तरह का है, three phase pole mounted type transformer, ठीक है। ये हो गया आपका। तो इस सबको बताने का जो पर्पज़ है वो यही है कि जिससे कि हम आगे आने वाले चैप्टर में, आगे आने वाले सब्जेक्ट में जो भी ये टर्म्स हैं उनको समझ सकें कि अगर आपसे फीडर कोई बोलेगा तो आप समझ जाओगे कि फीडर आपका जो सब स्टेशन है उसको कनेक्ट कर रहा है किससे, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से, और इस पर कोई भी टैपिंग नहीं होती है। अब जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर जो यहाँ पे आ रहा है उसके बाद जो लाइन निकलती है वही लाइन है जो आपके घर के बाहर होकर के जा रही है। जो आपके घर के बाहर जो सड़क है उस पर जो आपके जो आपकी पावर लाइंस जो जाती हैं, जिसको हम बोलते हैं कंडक्टर लाइंस जो है, आगे जा कर के हम पढ़ेंगे, जो आपके कंडक्टर्स हैं वो आपकी लाइंस आ रही होती है, तो उन कंडक्टर्स को हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स। क्या बोलेंगे, डिस्ट्रीब्यूटर्स। अब इस डिस्ट्रीब्यूटर और इस फीडर लाइन में क्या डिफरेंस है, यहाँ पर कोई टैपिंग नहीं थी, बट डिस्ट्रीब्यूटर से हम क्या करते हैं, अपने घरों में कनेक्शन लेते हैं। ये सपोज आपके घर हैं, तो यहाँ पे आप क्या ले रहे हो, इस डिस्ट्रीब्यूटर से कनेक्शन ले रहे हो, तो ये कनेक्शन मैंने यहाँ पे शो कर दिया। तो जिन लाइंस के थ्रू आप कनेक्शन लेते हो उनको हम बोलते हैं सर्विस लाइंस। इस तरह यहाँ पर भी कुछ घर होंगे तो वहाँ पर भी हम क्या दे रहे हैं, कनेक्शन दे रहे हैं, ठीक है। ये जो लाइन है ये बोली जाती है सर्विस मेंस। तो फीडर में कोई टैपिंग नहीं है, डिस्ट्रीब्यूटर्स में टैपिंग होती है, और ये वही डिस्ट्रीब्यूटर है जो आपके ओवर, जो आपके कंडक्टर घर के बाहर से जा रहे हैं, ठीक है। तो ये डिस्ट्रीब्यूटर हो गया, फीडर हो गया, सर्विस मैन हो गया। तो तीन टर्म अभी हमने समझी हैं, उनको मैं यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है। अब ये तो सिर्फ हमने टर्मिनोलॉजी की बात कर ली। अब हम इनका जो इलेक्ट्रिकल मीनिंग है, इलेक्ट्रिकल मीनिंग का मतलब क्या है कि यहाँ पे वोल्टेज करंट के बारे में हम क्या बता सकते हैं टैपिंग से, उसकी बात हम करेंगे। तो फीडर के बारे में मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, जो फीडर लाइन होती है उसमें कोई टैपिंग नहीं होती है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, नो टैपिंग। अब नो टैपिंग से क्या मीनिंग समझ में आया है, सपोज ये आपकी फीडर लाइन है, यहाँ पे कोई टैपिंग नहीं है, यानी कोई भी अदर कनेक्शंस नहीं है, तो जितना आप इसको करंट इनपुट में दोगे उतना ही करंट आपको आउटपुट में मिलेगा। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, आई सेंडिंग, और ये क्या हो जाएगा आपका आई रिसीविंग करंट। तो फीडर से रिलेटेड जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है कि आई सेंडिंग करंट जो होगा इस फीडर में वो किसके इक्वल होगा, आई रिसीविंग करंट के। तो ये जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था फीडर का वो मैंने आपको बता दिया। इसी तरह से अगर हम बात करें डिस्ट्रीब्यूटर की, डिस्ट्रीब्यूटर केस में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर में हम जानते हैं कि डिस्ट्रीब्यूटर में क्या होती है, आपकी टैपिंग होती है, tapped at different point, tapped at different point. तो टैपिंग होगी डिस्ट्रीब्यूटर पे, और जब टैपिंग होगी तो हमें ये पता चल जाता है कि यहाँ पे अब जो असेंडिंग करंट है वो रिसीविंग करंट के इक्वल नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं हम, ये सपोज आपका डिस्ट्रीब्यूटर है, डिस्ट्रीब्यूटर में कौन सी लाइंस होती हैं, सर्विसमैन लाइन होगी। इस तरह से कनेक्शन दिए होते हैं। ये क्या है, सब सर्विसमैन कनेक्शंस हैं, तो इनको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सर्विस मेंस। अब इन कनेक्शंस की वजह से क्या होगा कि यहाँ पे जो करंट एंटर कर रहा था, आई सेंडिंग करंट जो था आपका, और यहाँ पे जो हम करंट रिसीव कर रहे थे वो अब इक्वल नहीं होंगे। तो ये मैथमेटिकली आपको याद रखना है, यही जो आगे जाकर के थ्योरी में हमारे यूज होगा वो यही पॉइंट है कि यहाँ पे जो I current है, जो हम सेंडिंग करंट बोल रहे हैं, वो इक्वल नहीं होगा किसके, आई रिसीविंग करंट के। तो डिस्ट्रीब्यूटर और फीडर का जो बेसिक डिफरेंट है, डिफरेंस जो है वो आपको अब समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो ये आपका पॉइंट हो गया। इसी को हम एक और डायग्राम से समझ सकते हैं। सपोज ये आपका सर्विस सब स्टेशन है, सब स्टेशन से क्या जा रही है, फीडर लाइन जा रही है। अब फीडर लाइन के बाद यहाँ पे पोल माउंटेड ट्रांसफार्मर आ रहे हैं और यहाँ से क्या दिए हुए हैं आपके कनेक्शंस दिए हुए हैं, डिस्ट्रीब्यूटर लाइन जा रही है और डिस्ट्रीब्यूटर से क्या होते हैं आपके सर्विसमैन के कनेक्शन होते हैं। ये एक बेसिक डायग्राम है जो आपको मोस्टली बुक्स में मिलता है रिलेटेड टू डिस्ट्रीब्यूटर चैप्टर। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह का डायग्राम बनाया जाता है। उसका कोई जो मीनिंग है वो यही है कि यहाँ पे जो सब स्टेशन है यहाँ से कौन सी लाइन जा रही है, फीडर लाइन जा रही है। ठीक है, और ये जो लाइंस हैं, जो ये आपका रेक्टेंगुलर है, इसकी जो साइड्स हैं वो कौन सी लाइंस हैं, वो हैं आपकी डिस्ट्रीब्यूटर। और डिस्ट्रीब्यूटर से क्या निकल रहे हैं आपके, सर्विस मेंस निकल रहे हैं। ठीक है, तो फीडर पे कोई कनेक्शन नहीं दिखाया है, डिस्ट्रीब्यूटर पे कनेक्शंस हैं। इसको आप ऐसे नोट कर लीजिएगा। इसको अगर मैं एम बोल देता हूँ और ये आपका सपोज ओ हो जाता है और ये एन है और ये क्या है आपका यहाँ पे पी, तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि एस एम और एस ओ, ये पोर्शन कौन सा है जहाँ से कोई भी कनेक्शंस नहीं लिए जा रहे हैं, तो ये कौन सा हो जाएगा आपका फीडर हो जाएगा। उसके अलावा M P O, M P O and M N O, M N O, ये क्या है आपके डिस्ट्रीब्यूटर है। तो इस तरह से अगर कहीं पे आपको बुक्स में मिलता है डाटा तो आपको अब ये भी समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो था बिल्कुल जो बेसिक पॉइंट्स थे वो मैंने आपको बता दिए हैं।
अब डिस्ट्रीब्यूशन जो सिस्टम है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का जो बेसिक पर्पस है वो क्या है कि सप्लाई जो आपकी आ रही थी जनरेटर में जितनी वोल्टेज जनरेट की उसको आपने स्टेप अप किया, स्टेप डाउन किया और फिर आपके घर तक आपको लेके आना है। तो जब वोल्टेज स्टेप डाउन कर दी है उसके बाद वो आप बस आपको आपके घर तक पहुंचानी है, तो वो एक डिस्ट्रीब्यूटर का काम है। तो दो चीज़ें जो डिस्ट्रीब्यूटर को ध्यान में रखनी है वो क्या रखनी है कि एक तो आपके पास जो वोल्टेज जा रही है वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए, कि आपको अगर बोला जा रहा है कि 230 वोल्ट तो आपके पास 230 वोल्ट ही आनी चाहिए। इस बात का एक डिस्ट्रीब्यूटर को ध्यान रखना है, क्योंकि हम जानते हैं कि सपोज एक जगह टैपिंग यहाँ पे कर दी, एक टैपिंग यहाँ पे की, एक टैपिंग यहाँ पे की है, तो इस जो ये आपका यूज़र है उसको क्या मिलेगी, ज़्यादा वोल्टेज मिलेगी, इस यूज़र को कम वोल्टेज मिलेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है करंट क्या हो जाएगा, इन दोनों का करंट ऐड होके यहाँ पे फ्लो करेगा, यहाँ पर भी ज़्यादा करंट फ्लो करेगा और यहाँ पे भी करंट फ्लो करेगा। तो इस यूज़र के पास जितनी वोल्टेज आ रही है उसके पास जो वोल्टेज आएगी वो कब आएगी, जब यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा, वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा तब इसके पास पहुँचेगी। तो क्या हो रहा है कि वोल्टेज क्या हो रही है, डिफरेंट डिफरेंट आ रही है तीनों यूजर्स के पास, किसकी वजह से, लाइन में जो वोल्टेज का ड्रॉप हो रहा है उसकी वजह से। तो इसी के लिए जैसा कि हम एक वोल्टेज रेगुलेशन टर्म्स भी यूज़ करते हैं, तो कुल मिलाकर यहाँ पे यूनिफॉर्म वोल्टेज नहीं पहुँच पा रही है। तो डिस्ट्रीब्यूटर का जो काम होता है वो डिस्ट्रीब्यूशन जो हम कनेक्शंस करते हैं वो इस तरह से किया जाता है कि फर्स्ट टारगेट तो क्या है कि आपके पास जो वोल्टेज जा रही है, यूज़र के पास जो वोल्टेज जा रही है वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, यूनिफॉर्म। तो मैं यहाँ पे सिंपल वर्ड में क्या लिख सकता हूँ, जो आपका डिस्ट्रीब्यूटर है उसके दो पर्पज हमें समझ में आते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, फर्स्ट पर्पज क्या हो गया आपका कि सप्लाई कैसी होनी चाहिए आपके पास, रिलायबल सप्लाई होनी चाहिए, रिलायबल पावर सप्लाई, ठीक है। और दूसरा जो इसका पर्पज है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का वो क्या है, यूनिफॉर्म वोल्टेज। अभी इनमें से मैंने जो आपको समझा दिया है वो क्या है, वो आपको मैंने समझाया है यूनिफॉर्म वोल्टेज के बारे में। अब हम देख लेते हैं रिलायबल पावर सप्लाई का मीनिंग क्या है। सपोज आपके पास आपने डिस्ट्रीब्यूटर से कनेक्शन, डिस्ट्रीब्यूटर आपकी लाइन जा रही है, कनेक्शन दिए जा रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, या आपने फर्स्ट घर को कनेक्शन दे दिया या आपने सेकंड घर को कनेक्शन दे दिया और यहाँ से सप्लाई आ रही थी, ठीक है। अगर सपोज यहाँ पे कोई फॉल्ट हो जाती है तो इन दोनों घरों को क्या मिलेगी, सप्लाई नहीं मिलेगी। सपोज यहाँ फॉल्ट आ जाती है तो इसको सप्लाई नहीं मिलेगी बट इसको सप्लाई मिल जाएगी। तो इस तरह से जो जो आपका सिस्टम है तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है कि सप्लाई की गारंटी नहीं दे पा रहे हैं हम, क्योंकि एक तरफ से ही सप्लाई दी जा रही है। अगर यही कनेक्शन इस तरह से होता कि हम दूसरे सोर्स से भी इसको सप्लाई देते, तो अगर यहाँ पे फॉल्ट आती तो इधर से कनेक्शन तो ब्लॉक हो जाता, बट आपको सेकंड जनरेटर से सप्लाई मिल जाती। तो ये होता है reliable power supply. Reliable word का मीनिंग ये है कि आपकी जो फॉल्ट की, जो आपकी कनेक्शन लॉस्ट होने की जो पॉसिबिलिटी हो कम से कम हो, यानी कि probability of fault, probability of lost connection जितनी कम होगी उतना ही ज़्यादा आपका सिस्टम रिलायबल होगा। रिलायबल सिर्फ पावर सिस्टम में ही अप्लाई नहीं होती है, ये इस टर्म को हम जनरली एवरी एस्पेक्ट में हम यूज़ करते हैं।
कोई भी एस्पेक्ट हो वहाँ पर आपके रिलायबल जैसी टर्म को यूज़ किया जाता है। उसका पर्पज़ यही, रिलायबिलिटी यही बताती है कि आपकी प्रोबेबिलिटी से डील करती है। यहाँ पर क्या मीनिंग है कि जितनी कम आपके डैमेज होने के चांस होंगे, जितना जो है कम आपके फॉल्ट आने के चांस होंगे, उतना सिस्टम रिलायबल होगा। और अगर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की रिलायबिलिटी की हम बात कर रहे हैं तो आपका क्या काम है कि आपको हर हालत में सप्लाई पहुंचानी है। तो जितना ज़्यादा रिलायबल सिस्टम है उतने ही कम चांस हैं कि आपके जो है लाइट आउट हो, ठीक है। तो ये दोनों जो है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के पर्पज़ हो गए। तो हम जितने भी टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ने वाले हैं उनमें हम उनको कंपेयर किसके अकॉर्डिंग करेंगे, इन दोनों क्वालिटीज़ के अकॉर्डिंग करेंगे कि वो रिलायबल है या नहीं, आप या फिर उसमें वोल्टेज यूनिफॉर्म आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, ठीक है। ये तो एक हो गया अपना इसके क्वालिटीज़ के बारे में। अब अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को आगे देखें तो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आपका दो तरह का हो सकता है। आप एक तो हो सकता है कि एसी सप्लाई दो, एक हो सकता है डीसी सप्लाई। अभी मैंने आपको जब स्टार्टिंग से मैं यही आपको बता रहा हूँ कि हम एचवीएसी की स्टडी कर रहे हैं। मोस्टली आपको पता है कि घर के सामने जो आपके लाइंस आ रही हैं वो कौन सी हैं, एचवीएसी लाइंस है। तो डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादातर जो है वो आपका किस तरह का होगा, एचवीएसी टाइप का होगा। यानी कि जो पब्लिक यूटिलिटी में हम सिंपल वर्ड में बोल सकते हैं कि पब्लिक यूटिलिटी के लिए जो आपका यूज़ लिया जाता है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम वो कैसा है, एसी सप्लाई वाला है, एचवीएसी। अब एसी और डीसी से आपको आपकी कैलकुलेशंस में क्या फ़र्क पड़ने वाला है, एसी है तो वहाँ पे इंपीडेंस होगा, डीसी है तो वहाँ पे रेजिस्टेंस होगा, एसी है तो वहाँ पे फेजर वैल्यूज होंगी, डीसी है तो वहाँ पे आपकी नॉर्मल वैल्यूज चलेंगी, ठीक है। तो ये आपके कैलकुलेशन में डिफरेंस आ जाएगा। तो एसी जो है आपका वो ये बताता है डिस्ट्रीब्यूशन में अगर हम एसी की बात कर रहे हैं तो इसका मीनिंग क्या है, पब्लिक यूटिलिटी के लिए, पब्लिक यूटिलिटी। तो मोस्टली जो है आपका एसी सिस्टम ही यूज होता है पब्लिक यूटिलिटी में भी, क्योंकि हम जानते हैं कि एचवीडीसी सिस्टम में भी क्या होता है, ये भी हम आगे जाकर के स्टडी करेंगे कि पहले आप क्या करते हो, एसी टू डीसी कन्वर्ट करते हो, फिर उसको डीसी की फॉर्म में ट्रांसमिट करते हो, फिर अगेन उसको डीसी टू एसी कन्वर्ट करते हो, फिर इसको डिस्ट्रीब्यूट करते हो। तो डिस्ट्रीब्यूशन तो हमेशा किसमें हो रहा है, एसी की फॉर्म में हो रहा है। इस लाइन को समझना, डिस्ट्रीब्यूशन हमेशा कैसे हो रहा है, एसी की फॉर्म में हो रहा है। इसलिए पब्लिक यूटिलिटी में चाहे आपका सिस्टम एचवीएसी हो चाहे एचवीडीसी हो, मोस्टली केसेस में क्या होगा, एसी टाइप का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ये तो हो गया आपका एसी। फिर मैंने यहाँ पे डीसी क्यों बताया, तो डीसी कहाँ पर यूज होता है वो समझ लीजिए। जो डीसी है वो यूज होता है आपके एक तो जनरेटर स्टेशंस पे, जो भी आपके पावर प्लांट है वहाँ पे हम डीसी डिस्ट्रीब्यूशन को यूज़ करते हैं। तो हम लिख लेते हैं, फिर आपको समझाऊंगा कहाँ और क्यों यूज़ किया जाता है। डीसी को कहाँ यूज़ किया जा रहा है, एक तो आपका हो गया जनरेशन स्टेशंस पे, जनरेशन स्टेशंस पे, एक हो गया sub stations for protection of equipment, for protection of इक्विपमेंट में, ठीक है। तो वहाँ पे हम डीसी को यूज़ करते हैं। कैसे वो देख लीजिए आप कि अगर आपने मशीन में स्टडी की हो तो अल्टरनेटर में जो सील ऑयल जो है फिल किया जाता है। अल्टरनेटर के अंदर सील ऑयल होता है और टरबाइन के अंदर बियरिंग ऑयल होता है। इन दोनों ऑयल्स का यूज़ किया जाता है। टर, टरबाइन में आपका बियरिंग ऑयल यूज़ होगा और अल्टरनेटर में सील ऑयल। सील ऑयल का पर्पज़ क्या है कि जो आपकी कूलिंग है उसको कंडक्टर कंडक्टर के अंदर जो कूलिंग के लिए गैस फिल की जाती है और उसके अलावा जो उसकी दोनों तरफ की बॉडी है उसमें सील ऑयल फिल किया जाता है जो कि एक, एक तरह से वहाँ पे इंसुलेशन प्रोवाइड कराता है। तो जो सील ऑयल है और इसी तरह से टरबाइन में बियरिंग के लिए, बियरिंग पर्पज़ के लिए बियरिंग ऑयल होता है, तो उसकी सप्लाई वहाँ पे कंटिन्यूसली प्रोवाइड करनी होती है। तो वो जो सप्लाई दी जाती है वो कहाँ से जाती है? ऑयल टैंक से जाती है। तो एक तो हो गया आपका टरबाइन, टरबाइन में क्या है? बियरिंग ऑयल है, ठीक है। और एक हम जानते हैं अल्टरनेटर में जो है आपका सील ऑयल होता है, सील ऑयल। अब इसको सप्लाई कौन देता है? ऑयल टैंक देता है। तो ऑयल टैंक से टरबाइन में भी ऑयल भेजना है, अल्टरनेटर में भी ऑयल भेजना है, तो उसके जो कनेक्शंस होते हैं वो कनेक्शन दोनों फॉर्म में होते हैं। यानी कि हम एसी को भी यूज़ करते हैं पंपिंग के लिए, और अगर किसी वजह से एसी वर्क ना करे तो हम एक सेकेंडरी एप्लीकेशंस के लिए डीसी बैटरीज को भी वहाँ पे पंपिंग में यूज़ करते हैं। तो ऑयल टैंक से जो ऑयल जा रहा है वो दोनों एप्लीकेशन से हो गया, एसी से भी और डीसी से भी। इसी तरह से अल्टरनेटर में भी होगा, एसी एप्लीकेशन एंड यहाँ पे हो गई आपकी डीसी एप्लीकेशन। तो ये एक एग्जांपल मैंने आपको दिया है कि डीसी सिस्टम कहाँ यूज हो रहा है, ठीक है। तो एक तरह से डीसी क्या काम कर रहा है? डीसी काम कर रहा है ऑक्सिलरी पावर सप्लाई की, ऑक्सिलरी पावर सप्लाई, ठीक है। तो वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में देख लिया हमने, एसी और डीसी दोनों होते हैं। मोस्टली केसेस में हम एसी की बात करेंगे। अब डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के कौन-कौन से टाइप हमें स्टडी कर रहे हैं वो देख लीजिए। तो डिस्ट्रीब्यूशन जो सिस्टम है उसके जो टाइप स्टडी की जाते हैं, फर्स्ट टाइप आता है रेडियल सिस्टम, ठीक है। सेकंड जो टाइप है वो है आपका source fed from one end, fed from both end, not one end, fed from both end. और जो थर्ड टाइप है वो है आपका रिंग टाइप। मैथमेटिकली देखा जाए तो source fed from both end और रिंग टाइप दोनों में आपको ज़्यादा अलग-अलग कुछ देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोनों में आपका सेम मेथड ही चलता है। बस रिंग टाइप में क्या होता है, जो आप वी ए और वी बी की अभी आगे जाकर के हम बात करेंगे वो सेम हो जाती है। Source fed from both end में हमें वी ए वी बी दोनों अलग-अलग रखने होते हैं, क्योंकि वो आपको न्यूमेरिकल में गिवन होते हैं, ठीक है। बाकी कोई मैथमेटिकली और इलेक्ट्रिकली कोई ज़्यादा डिफरेंस वहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा।
रेडियल सिस्टम थोड़े उनसे अलग हैं और इसके ड्रॉबैक भी होते हैं और इसकी एक लोड फ्रिक्वेंसी कंट्रोल में एप्लीकेशन होती है, तो उसकी हम चर्चा यहाँ पे करते हैं। तो वन बाई वन हम चलते हैं। फर्स्ट आपका आ जाता है रेडियल सिस्टम। रेडियल सिस्टम का सिंपल सा मीनिंग है कि यहाँ पे सोर्स ओनली वन एंड पे होगा। इसका मतलब क्या है कि आपके पास ये वोल्टेज की सप्लाई आ रही है, वो आपकी ओनली वन एंड से आ रही है, ठीक है। ये लाइन जा रही है ओनली वन एंड से। इससे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, वन एंड का मीनिंग क्या है कि आपको अगर यहाँ से कोई फॉल्ट आ जाती है, अगर यहाँ पे कोई प्रॉब्लम आ गई, ये सिस्टम अगर किसी तरह से फॉल्टेड हो गया, तो यहाँ पे जितने भी आप यहाँ पे कनेक्शन देने वाले हो उन सब कनेक्शंस में क्या हो जाएगा, लाइट आउट हो जाएगा। तो ड्रॉबैक तो आपको सिंपली समझ में आ गया। तो रेडियल सिस्टम क्या है, जहाँ पे सिंगल सोर्स एक साइड से आप सप्लाई दे रहे हो, वहाँ पे प्रॉब्लम, फर्स्ट प्रॉब्लम तो क्या देख लिया आपने, पावर की कोई रिलायबिलिटी नहीं है, आप वादा नहीं कर सकते हो कि एक फॉल्ट आते ही यहाँ पे तो तुरंत लाइट आउट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम ये तो हमने देख लिया बेसिक क्या मीनिंग है इसका। अब हम इसको थोड़ा इलेक्ट्रिकली समझते हैं। ये सपोज आपका डिस्ट्रीब्यूटर लाइन है, ये यहाँ पे सर्विस मेन लाइन जा रही है। तो यहाँ पे सपोज आपकी I one current जा रहा है, यहाँ पे आपका कनेक्शन से आई टू करंट जा रहा है, क्योंकि ये तो लोड पे डिपेंड करेगा। अगर एक घर का एक जो आपका कंज्यूमर है उसका लोड I one current वाला है, एक का लोड आई टू करंट का है कि वो आई टू करंट ड्रॉ कर रहा है लाइन से, एक हो सकता है आपका I three current draw कर रहा है लाइन से, ठीक है। ये तीन तरह के यहाँ पे हमने लोड कनेक्ट कर दिए हैं। यहाँ पे आप इसको सप्लाई दे रहे हो वी वोल्टेज से। अब आपको पता है कि यहाँ से कुछ कोई ना कोई करंट एंटर करेगा। अब हम इस तरह से देखते हैं इसको कि ये जो पोर्शन है इसका रेजिस्टेंस कितना है, आर वन है। इस पोर्शन का रेजिस्टेंस कितना है, are to है। इस पोर्शन का कितना रेजिस्टेंस है, आर थ्री है, ठीक है। अब यहाँ पे हम सपोज कर लेते हैं ये वी ए वोल्टेज है, ये वी बी वोल्टेज है, ये वी सी वोल्टेज है और वी डी वोल्टेज है। अब मैंने आपको बताया था कि डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की दो कंडीशंस पूरी होनी चाहिए, रिलायबल होना चाहिए। रिलायबल तो ये नहीं है, पता चल गया एक तरफ फॉल्ट आते ही तो लाइट आउट हो जाएगा, क्योंकि दूसरी तरफ से कोई कनेक्शन नहीं दिया गया है। दूसरी प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे कि हमें अब चेक करना है कि क्या यूनिफॉर्म वोल्टेज है, यानी कि क्या यहाँ पर भी वही वोल्टेज वी डी जो है आपकी सेम वोल्टेज आ रही है, वी वी सी क्या सेम है, वी बी क्या सेम है, वी ए क्या सेम है। क्योंकि आपको पता है कि अगर सपोज आप यहाँ पे 230 वोल्ट की सप्लाई देते हो तो क्या वी डी के पास भी 230 वोल्ट पहुँच पा रहा है क्या, ये हमें चेक करना है, क्योंकि पहुँचना चाहिए तो वो यहाँ पे नहीं मिलता है। फाइनली हम देखेंगे वो नहीं मिलेगा, इसलिए इसके दोनों क्या हो जाते हैं, ड्रॉबैक के अंदर आ जाते हैं। तो पहले हम लिख लेते हैं रेडियल सिस्टम, एसी डीसी दोनों में यूज होता है, दोनों के अंदर रेडियल सिस्टम देखने को मिलता है। सोर्स कैसे है, सोर्स एट वन एंड यहाँ पर आपको मिलेगा, ठीक है। अगर ये डीसी कनेक्शन है, मैं आपको सिंपली एप्लीकेशन मैं बता देता हूँ कि अगर डीसी हुआ तो यहाँ पे जो R one, R two, R three हैं ये क्या है, सिंपल रेजिस्टेंस होंगे, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। डीसी केस में तो आपको सॉल्व करने में दिक्कत ही नहीं है, सिंपल करेंट्स हैं। अगर ये एसी का केस होगा तो यहाँ पे क्या होंगे आपके पास, रेजिस्टेंस की जगह क्या होंगे, इम्पीडेंस होंगे।
बस यही डिफरेंस आने वाला है यहाँ पे। और करंट की जगह भी यहाँ पे क्या होंगे, फेजर होंगे। बस ये आपको न्यूमेरिकल में मिल जाएँगे। मैं यहाँ पे आपको सिंपल आइडिया देता हूँ कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो मैं अभी आर वन are to लिख करके सॉल्व करूँगा, क्योंकि बार बार जेड वन थीटा वन लिखना कोई आपको जब नेटवर्क आता है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कॉम्प्लेक्स में सॉल्व करने में भी, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको जनरल आइडिया दे देता हूँ। सेगमेंट वन फिनिश होती है, हम इन सबके ऊपर न्यूमेरिकल्स अगर बनते हैं तो वो सब न्यूमेरिकल्स हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। अब देखो कैलकुलेशंस कैसे करनी है यहाँ पे। कैलकुलेशन में हमें पता है कि अगर हम बात करें यहाँ पे, इस फिगर को ओपन रख लेते हैं यहाँ पे, ये आपकी वोल्टेज वी ए है, ये वी बी है, हम सबकी वोल्टेज एक बार फाइंड आउट करके देखते हैं, क्योंकि आपको इस क्वेश्चन में अगर पूछ लिया जाता है तो क्या क्या गिवन होगा, R one R two R three and I one I two I three, यही चीज़ें गिवन होंगी और एक वी वोल्टेज सप्लाई गिवन होगी। अगर आपसे ये पूछेगा वो मोस्टली केसेस में कि वी से वी डी तक आपका कितना वोल्टेज ड्रॉप हो गया, तो सिंपली आप जानते हो जितना करंट इनमें फ्लो कर रहा है लाइन्स में, वो करंट आपको आर वन से मल्टीप्लाई करना है, are to से, आर थ्री से, और उसका सम कर देना है। नोट देखते हैं अब इसको कैसे होगा। ये वी ए है, ये आपका किसके इक्वल होगा, वी वोल्टेज के, क्योंकि यहाँ पे कोई टैपिंग नहीं है। V A is equal to V voltage, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं वी बी कितना होगा। वी बी क्या हो जाएगा, वी बी का मीनिंग क्या है कि वी ए जितनी वोल्टेज है उसमें कितना ड्रॉप आ जाएगा, जितना इस लाइन में करंट फ्लो कर रहा है multiply by resistance R one. अब करंट कितना फ्लो कर रहा है इस लाइन में, एक तो करंट फ्लो कर रहा है I one plus I two plus I three, तीनों का क्या कर रहा है, कॉम्बिनेशन इसमें फ्लो कर रहा है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, I one plus I two plus I three. तो वी बी आपका क्या हो जाएगा, वी बी हो जाएगा V minus I one plus I two plus I three into R one, ठीक है। इस तरह से अगर हम वी सी की बात करें तो अब इस लाइन में कितना फ्लो करेगा, यहाँ पे फ्लो करेगा आई टू और I three, I one नहीं करेगा, तो ये हो जाएगा आपका I two and I three, ठीक है। तो ये क्या आएगा आपका V B minus I two, क्योंकि यहाँ पे जो वोल्टेज है वो कितनी है, वी बी है, तो वी बी में से कितना और ड्रॉप होगा इसमें, इस लाइन में जो करंट फ्लो कर रहा है मल्टीप्लाई बाई इसका रेजिस्टेंस, तो I two plus I three, simple network है और कुछ नहीं है यहाँ पे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे are to से। इसी तरह से अगर हमें वी डी फाइंड आउट करना है तो वी डी क्या होगा, वी सी में से कितना और माइनस करना होगा, वी सी में से आपको इस लाइन का करंट कितना है I three into R three को माइनस करना होगा, तो वी डी क्या हो गया, V C minus I three and multiply by R three. ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखें यहाँ पे अगर आपसे पूछ लिया जाए V A minus V D कितना हुआ है, V A minus V D का मतलब क्या है, वी ए डी। अब निकाल सकते हो आप, वी आपको पता है, सारी वैल्यूज अगर आप पुट करोगे तो आपको वी ए डी मिल जाएगा। ये क्या है, वोल्टेज ड्रॉप है, वोल्टेज ड्रॉप ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर।
सिंपली समझ लीजिए आप इसको फिगर में, ये क्या बता रहा है यहाँ पे कि आपने इस एंड पे सप्लाई दी और यहाँ पे आपका फाइनल कनेक्शन है, तो इस पूरे डिस्ट्रीब्यूटर में टोटल कितना वोल्टेज ड्रॉप हुआ है तो वो आप निकाल सकते हो। I one plus I two plus I three multiply by R one, I two plus I three multiply by R two और I three multiply by R three का सम कर लोगे तो आपको टोटल वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर क्या समझ में आ रहा है कि जितना ज़्यादा आप कनेक्शन जो सबसे ज़्यादा लास्ट में होगा उसमें उतनी ही कम वोल्टेज आएंगी, उतनी ही कम क्या आएगी, वोल्टेज आएगी, क्योंकि उसमें ड्रॉप ज़्यादा बढ़ता जाएगा। क्योंकि हमने देखा इसमें तो वीबी में तो ओनली ये वाला ड्रॉप हुआ, बट वीसी में क्या हुआ, पुराने ड्रॉप के साथ साथ कौन सा ऐड हो गया, I two plus I three multiply by R two. इसी तरह से अगर वीडी की बात की जाए, इसमें वीसी ड्रॉप तो रहा ही, वीसी वोल्टेज तो आएगी, पर उससे भी क्या हो गई, कम हो गई। सिंपली समझिए यहाँ पे 230 आई, सपोज यहाँ पे हो गई 220, फिर और कुछ माइनस हुआ तो कितनी हो गई, 210 हो गई, फिर और थोड़ा बहुत इसमें माइनस हुआ तो सपोज यहाँ पे 200 आ गया। तो जितना हम दूर जाते जा रहे हैं उतनी ही वोल्टेज क्या होती जा रही है, ज़्यादा कम होती जा रही है। तो फॉर फार एंड पे जाने पे हमारा क्या हो रहा है, जो वोल्टेज है वो लो वोल्टेज एक्सपीरियंस कर रहे हैं हम। कई बार होता है ना, अगर हम घर पे वोल्टेज मेजर करते हैं तो आपकी, आपको तो लगता है कि 230 आनी चाहिए, पर वोल्टेज कम आती है। वो कम क्यों आ रही है, वोल्टेज जो आपका बीच में ड्रॉप हो रहा है, लाइन का जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, उसकी वजह से यहाँ पे कम आती है वोल्टेज। तो ये जितना ज़्यादा अगर कनेक्शन आपका रेडियल टाइप है तो जितना ज़्यादा कनेक्शन जितनी दूर होगा जनरेटर से, सप्लायर से, तो उतनी कम वोल्टेज वहाँ पे आएगी। तो इसके दो आपने ड्रॉबैक देख लिए, दोनों ही क्वालिटीज़ में ये खरा नहीं उतर पा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो गया, इसके दोनों ड्रॉबैक्स हो गए। तो हम लिख सकते हैं डिसएडवांटेज के अंदर फर्स्ट आपका है कि for and far end consumer experience low voltage, ठीक है। सेकंड आपका आता है reliable power supply is not possible, reliable power supply is not possible, ठीक है। ये दोनों लाइन हमने देख ली है यहाँ पे। रिलायबल क्यों पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एक ही सप्लाई है, एक ही सप्लायर है, तो अगर उसी में फॉल्ट आ गई तो कोई सप्लाई सेकंड जो आपके कंज्यूमर है उसको कोई सप्लाई नहीं मिलेगी। अब एडवांटेज भी होगा कुछ ना कुछ, तभी हम इसकी स्टडी कर रहे हैं। तो एडवांटेज क्या है, लाइन कितनी है, सिंगल लाइन है। सिंगल लाइन से क्या फ़ायदा होता है कि यहाँ पे जो है लाइन लॉस क्या होंगे, कम होंगे। तो क्योंकि एक ही जनरेटर है, एक तरफ से ही सप्लाई आ रही है, तो लाइन लॉस क्या हो गए, कम हो गए। पावर लॉस जो लाइन में होते हैं वो कम होंगे। तो यहाँ पे एडवांटेज क्या लिख सकते हैं हम, सिंगल लाइन, ब्रैकेट में लिख लीजिए यहाँ पे लेस पावर लॉस। इसकी एप्लीकेशन कहाँ है, मोस्टली हम सप्लाई में तो पब्लिक यूटिलिटी में तो इसको एप्लीकेबल करते नहीं है, but load frequency control unit के लिए इसको यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे यूज्ड एज फ्रिक्वेंसी कंट्रोल, तो आगे जाकर के हमें स्टडी भी करना है। Used as load frequency control unit. ठीक है, ये हो गया आपका रेडियल सिस्टम। अब हम बात करेंगे यहाँ पे सेकंड जो आता है वो है source is feeding from both end, feeding from both end. अब यहाँ पे क्या होगा, सिंपल आपका जो डिस्ट्रीब्यूटर था, ये आपका डिस्ट्रीब्यूटर था, यहाँ से कनेक्शंस थे, कनेक्शन किस तरह के थे, सपोज ये कनेक्शंस हैं I one, I two, I three and I four, A B C D, ये आपके सर्विसमैन के कनेक्शंस आ रहे हैं, इस तरह समझिए इसको। और फिर हमें पता है कि एक चीज़ और यहाँ पे गिवन होगी, वो इनका रेजिस्टेंस गिवन होगा आर वन, और अगर ए सी है तो हमें पता है क्यों क्या गिवन होगा, इंपीडेंस गिवन होगा R one, R two, R three. ठीक है, अब क्या चेंजेज क्या आ गया, पिछली बार क्या था, ओनली सिंगल कनेक्शन था वी ए वोल्टेज का। ठीक है, ये अपना करंट जा रहा था यहाँ से आई ए एंटर कर रहा था। अब जो कनेक्शन है वो किस तरह का है, अब कनेक्शन है दोनों तरफ से सप्लाई है, यानी कि दूसरा कनेक्शन हमने सपोज यहाँ पे मान लिया वी बी नहीं बोलेंगे कि इसको अगर हमने वी बी बोल दिया है तो इसको हम बोल देते हैं वी डी बोल देते हैं। इस कनेक्शन को क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो वोल्टेज है वही क्या होगी यहाँ पे, क्योंकि बीच में कोई टैपिंग नहीं है, तो इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं वी डी। ठीक है, ये हो गया आपके पास वी ए और वी डी। फर्क आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जो एग्जाम्स में पूछा जाता है, वो ये पूछा जाता है कि कौन सा जो आपका नोड है वो सबसे कम वोल्टेज एक्सपीरियंस करेगा। रेडियल में तो आंसर देना इजी है, क्योंकि रेडियल में हम जानते हैं जो सबसे लास्ट में जो इसकी, जो कनेक्शन है उसी को सबसे कम वोल्टेज मिलेगी। इसमें हमें कैलकुलेट करके देखना होगा कि सबसे कम वोल्टेज किसके पास आ रही है। तो सिंपल नेटवर्क का एक क्वेश्चन बन जाता है, एक सर्किट बन जाता है जहाँ पे आपको V A, V B, V C D और वी डी निकालना होगा, चारों वोल्टेज, और चारों वोल्टेज में सबसे कम वोल्टेज को बताना होगा। फिर भी मैं आपको इसकी एक सीक्वेंस बता देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा। तो ये प्रॉब्लम किस तरह की बन गई, देखो रिलायबल तो ये ज़्यादा हो ही चुका है, क्योंकि सपोज यहाँ पे कोई प्रॉब्लम आती है तो सप्लाई वीडी से मिल जाएगी, वीडी में कोई फॉल्ट आ रही है तो वीए से सप्लाई मिल जाएगी, तो रिलायबल तो है ये। अब वोल्टेज की बात कर रहे हैं यूनिफॉर्म की, तो यूनिफॉर्म वोल्टेज यहाँ पे आपको जो है मिलेगी, रेडियल से तो ज़्यादा मिलेगी आपको, बट यहाँ पर भी कोई ऐसा नोड आएगा जो और नोड की बजाय क्या करेगा, कम वोल्टेज एक्सपीरियंस करेगा, वही यहाँ पे पूछा जाता है मोस्टली केसेस में। तो गिवन क्या क्या होगा आपको न्यूमेरिकल में, गिवन होगा आपको जितने भी आपके लोड कनेक्शंस हैं उनके करंट आपको गिवन होंगे। उसके अलावा आपको दोनों सप्लाई की वोल्टेज गिवन होंगी, और आपको R one, R two, R three जो भी रेजिस्टेंस इंपिडेंस है वो भी क्या होगा, गिवन होगा। और आपसे पूछा क्या जाएगा यहाँ पे, आपको निकालना होगा मिनिमम वोल्टेज नोड जो है आपका, कई बार पूछा जाता है कि वो मिनिमम नोड वोल्टेज कौन सा है और उसकी वोल्टेज कितनी है, कितनी वोल्टेज वहाँ पे आ रही है। सपोज आंसर है आपका बी, तो आपको ये बताना होगा कि बी पे कितनी वोल्टेज आ रही है। तो ये चीज़ें यहाँ पे पूछी जाती है, minimum voltage drop and minimum voltage. इसमें और नेक्स्ट वाले में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस नेक्स्ट वाला रिंग टाइप है। रिंग में क्या करेंगे हम, इन दोनों को सेम कर देंगे। सेम करने से क्या होगा, वी ए और वी डी क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो वहाँ पे कैलकुलेशन की इक्वेशन यही होंगी, बस V A equal to V D हम वहाँ पे पुट कर देंगे, क्योंकि वो कैसा है, रिंग टाइप है। रिंग टाइप मीनिंग क्या है कि सारे कनेक्ट, सारे जनरेटर हैं वो आपस में भी कनेक्टेड हैं, तो उससे क्या हो जाता है कि वी ए वी डी क्या हो गई, आपस में सेम हो जाते हैं। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये कनेक्शन किसी और लाइन से आ रहा है और ये कनेक्शन किसी और लाइन से आ रहा है, तो वी ए वी डी क्या है, दोनों अलग अलग है। यहाँ पे हमें वही सेम निकालना है वोल्टेज ड्रॉप का मेथड। तो हम पहले क्या करेंगे, पहले हम इसमें स्टेप वाइज मैं आपको लिखवाता हूँ। फर्स्ट स्टेप क्या होगी यहाँ पे, पहले हम अज्यूम करेंगे कि यहाँ से करंट जो एंटर कर रहा है वो कितना है, आई ए है। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, assume I A from V A, क्योंकि हमें पता है कि सप्लाई दोनों साइड से आएगी, बट हमने एक करंट मान लिया, अभी हम ये मान के चल रहे हैं कि आई ए करंट यहाँ पे एंटर कर रहा है। तो अब आई ए करंट आप निकाल सकते हो, कैसे निकालोगे, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कैलकुलेट आई ए। आई ए कैसे निकलेगा, उसके लिए आपको यहाँ पे एक इक्वेशन लिखनी होगी। सिंपल इक्वेशन लिखोगे क्योंकि वी ए वी डी पता है, I one I two I three I four पता है और R one R two R three पता है, आपको सब कुछ पता है यहाँ पे। तो अब आप एक इक्वेशन यूज कर सकते हो। इक्वेशन क्या लिखी जाएगी यहाँ पे, V A minus V D, total voltage drop कैसे निकाला जाएगा। अब हमें पता है कि टोटल वोल्टेज ड्रॉप क्या होगा। पहले तो हम देखेंगे यहाँ पे जो आर वन है इसमें कितना करंट फ्लो कर रहा है, पहले हमें ये देखना होगा इसमें करंट कितना फ्लो करेगा। यहाँ से करंट कितना एंटर कर रहा है, आई ए। आई ए में से I one यहाँ पे चला गया, तो इसमें कितना करेगा, आई ए माइनस I one. तो यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ मैं, सिंपल नेटवर्क का क्वेश्चन है और कुछ नहीं है, I A minus I one multiply by R one. अब यहाँ पे I one जा चुका है, नेक्स्ट में आई टू चला गया है, तो are to वाली लाइन में कितना करंट फ्लो करेगा, ये हो जाएगा आपका आई ए माइनस I one और माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे आई टू। तो और कितना ड्रॉप हो गया, I A minus I one minus I two multiply by R two. इसी तरह से अगर हम इस थर्ड लाइन में बात करें तो इसमें कितना करंट फ्लो करेगा, I A minus I one I two तो जा ही चुका है, अब एक और आ जाएगा इसमें क्या, I three. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, I A minus I one minus I two minus I three multiply by R three, यही लिखा जाएगा। ये हो गया टोटल ड्रॉप। अब आपको पता है इसमें कौन कौन सी क्वांटिटीज आपको पता है, आपको I one sorry ये है आपका I A minus I one. ठीक है, अब आपको इसमें क्या क्या पता है वो देख लीजिए। एक आपको पता है I one पता है, आर वन आपको पता है, इसी तरह से I one I to पता है, are to पता है, ये तीनों आपको पता है, आर थ्री पता है और ये आपको वी ए वी डी भी पता है। तो इस इक्वेशन से आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो, इस इक्वेशन से आप निकाल सकते हो आई ए। और अगर आपको आई ए यहाँ पर मिल जाता है, आई ए मिल जाएगा इस स्टेप टू के बाद, तो अब आप क्या चेक कर सकते हो, इन लाइंस में करंट निकाल सकते हो कि आपने क्या सपोज किया है कि आई ए करंट यहाँ से फ्लो कर रहा है। तो अब आप इन तीनों लाइंस में करंट निकालिए, इसमें कितना करंट होगा, I A minus I one. इसमें भी आप करंट निकालिए, ये क्या आएगा, I A minus I one minus I two. इसमें भी आप करंट निकालोगे, I A minus I one minus I two minus I three. आप निकाल सकते हो आई ए पता चलने के बाद। अब आप जो करंट निकालोगे फिर आप चेक करो उसमें किसमें साइन चेंज हो रहा है। सपोज यहाँ पे जो करंट आया वो आपका आ रहा है पॉजिटिव, यहाँ पे जाकर के अगर नेगेटिव पॉइंट हो गया तो आपको समझ जाना है कि वी बी और वी सी, यहाँ पे अभी हम क्या मान के चल रहे थे, सपोज यहाँ यहीं पे आपका करंट का साइन पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या है, वी ए क्या है, हाई वोल्टेज है, किससे, वी बी से। और यहाँ पे जाकर के हमने देखा करंट का साइन आपका नेगेटिव हो गया, इसका मीनिंग क्या है कि वी सी आपका ज़्यादा है किससे, वी बी से। तो इससे क्या पता चलता है कि बी नोड है जो आपका सबसे कम वोल्टेज वाला है। तो आपको क्या चेक करना है, इन तीनों करंट्स के साइन को देखना है, साइन चेंज कब हो रहा है आपका, चेक फॉर साइन चेंज। तो हम सर थर्ड स्टेप क्या लिख सकते हैं, चेक फॉर साइन चेंज। तो जहाँ पे आपका साइन चेंज होगा, फर्स्ट आपने निकाला I A minus I one, ऐसे ही आपने निकाला I A minus I one minus I two, ऐसे ही आपने निकाला I A minus I one minus I two minus I three. तो जहाँ पे आपका साइन चेंज हुआ, इससे क्या पता चल गया कि सपोज आपके ये दोनों नोड थे और आपको पता चला कि यहाँ इससे पहले करंट पॉजिटिव था, यहाँ पे नेगेटिव हो गया। केस ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे करंट नेगेटिव आ रहा था, यहाँ पे जाके क्या हो गया है, पॉजिटिव आ गया है। इसका मतलब क्या है कि करंट का साइन चेंज हुआ। तो हम फर्स्ट केस लेकर के चल लेते हैं। अभी आपका करंट पॉजिटिव आ रहा है और पॉजिटिव आएगा क्योंकि आपने आई ए सपोज किया है, तो यहाँ पे करंट क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। और यहाँ पे करंट क्या आ जाता है, इस फर्स्ट नोड पे तो पॉजिटिव था, यहाँ पे जाके नेगेटिव हो गया। इसका मतलब क्या है कि हम तो क्या मान के चल रहे थे करंट की डायरेक्शन ये है, बट एक्चुअल में अलग आई है। करंट का साइन नेगेटिव आने का मीनिंग क्या है कि हम जो सपोज कर रहे थे एक्चुअल में करंट उसके अपोजिट फ्लो कर रहा है, यानी कि हमने माना ये था बट करंट कैसे फ्लो कर रहा है, ऐसे फ्लो कर रहा है। इससे क्या पता चलेगा, वीबी और वीसी इन दोनों में अगर हम ये मान के चल रहे हैं बट एक्चुअल में करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि वीसी नोड की वोल्टेज ज़्यादा है किससे, वीबी से। ठीक है, और इधर करंट कैसे फ्लो कर रहा है, इस तरह से फ्लो कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि वी ए वोल्टेज किससे ज़्यादा है, वीबी से। तो अब आपको पता चल गया कि इन सब में सबसे कम वोल्टेज वाला नोड कौन सा है, वीबी नोड है। इसलिए मैंने आपको स्टेप बताई है, टेक्निकली आप समझ सकते हो क्यों वीबी है, बट आप याद रखें कि इस तरह से आपने सॉल्व किया, उसके बाद आपने तीनों करेंट्स को देखा, तीनों करंट में से जहां पे आपका साइन चेंज हो रहा है वही नोड क्या हो जाएगा आपका, मिनिमम वोल्टेज का नोड हो जाएगा। तो यहाँ पे हम फोर्थ पॉइंट लिख सकते हैं, जो मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर से लिखा है आप उसको नोट कर लेना। तो ये आपका हो जाएगा फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट क्या कहता है, node of sign change, node of sign change क्या होगा, नोड ऑफ मिनिमम वोल्टेज होगा, नोड ऑफ मिनिमम वोल्टेज, ठीक है। अब अगर आपसे सपोज वोल्टेज पूछ ली जाए तो वो भी निकाल सकते हो कि अब आपको करंट तो पता है ही, अब आपको क्या पता चल चुका है, करंट तो पता है ही, तो अगर आप वीबी निकालना है तो कैसे निकालोगे, वी ए जो आपकी वोल्टेज आ रही है यहाँ पे कितनी आ रही है, वी ए, वी ए में से क्या माइनस कर दोगे, वी ए में से आपका माइनस हो जाएगा I A minus I one multiply by R one, तो आपको क्या मिल जाएगा, वी बी मिल जाएगा। तो अब आप सिंपल नेटवर्क के थ्रू क्या निकाल लोगे, यहाँ पे मिनिमम वोल्टेज भी फाइंड आउट कर सकते हो, किसके थ्रू, के वी एल के थ्रू। तो ये इसका न्यूमेरिकल हम देखेंगे सेगमेंट वन के फिनिश होने पे। तो जो बेसिक आइडिया था वो आपको लग गया होगा। तो फिफ्थ स्टेप क्या हो जाएगी, calculate minimum voltage using KVL, ठीक है। अब थर्ड जो आपका फाइनल सिस्टम आता है वो कैसा है, थर्ड सिस्टम की बात करें, अभी हमने देख लिया रेडियल सिस्टम देख लिया, एंड हमने देख लिया यहाँ पे, अ, सोर्स जब दो एंड पे लगाओ। अब जो थर्ड है वो है आपका रिंग सिस्टम। इसमें आपको कुछ ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको अगर सोर्स फ्रॉम टू एंड समझ में आ गया तो रिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्या डिफरेंस है देख लीजिए। यहाँ पे भी क्या होगा आपका वही डिस्ट्रीब्यूटर है, यहाँ पे आपके कनेक्शंस आ रहे हैं सपोज इस तरह से, इसको I one बोल देते हैं हम, आई टू बोल देते हैं, इसे I three I four बोल दिया, ये आपको पहले से ही पता है, ये भी आपको गिवन होगा तीनों रेजिस्टेंस, और ये सपोज आपका ए बी सी डी है, ठीक है। अभी लास्ट केस में हमने क्या देखा था कि यहाँ पे भी आपका एक सोर्स से सप्लाई होगी वी ए, और यहाँ पे भी आपकी क्या होगी, वी डी सप्लाई होगी, ठीक है। लास्ट केस यही था। अब रिंग टाइप में क्या होता है कि ये दोनों सप्लाई भी आपस में क्या होती हैं, कनेक्टेड होती हैं, तभी तो रिंग बनेगी। ये ये क्या हो गई आपकी कंप्लीट रिंग हो गई। तो रिंग होने से क्या डिफरेंस यहाँ पे आया, कैलकुलेशन तो आपको वही करनी है, एक आई ए करंट मान लेना है, then आप V A minus V D calculate करोगे, V A minus V D calculate करके आप आई ए निकाल लोगे, और आई ए आ गया साइन चेंज को चेक करोगे, फिर आपको कम नोड वाला, अ, यहाँ पर भी क्वेश्चन सेम बनेगा, यहाँ पे भी आपको वही निकालना पड़ेगा minimum voltage node. But calculation में क्या सिंप्लीफिकेशन हो जाएगा, दोनों अगर आपके आपस में कनेक्टेड है नोड तो इससे क्या टेक्निकली पता चला हमें कि वी ए क्या होगा, वी डी के इक्वल होगा। बस इतना चेंज आपके रिंग टाइप सिस्टम में आता है, बाकी कैलकुलेशन क्या होगी, सेम होगी। तो यहाँ पे अगर हम स्टेप लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, सिंपल हम लिख सकते हैं कैलकुलेशन एज सेकेंड टाइप। इस तरह से आप नोट्स में लिख लेना आपके कैलकुलेशन एज सेकेंड टाइप, वही हम कैलकुलेट करेंगे V A minus V D किसके इक्वल आएगा, I A minus I one multiply by R one आएगा। देन अगेन सेकेंड लाइन में कितना ड्रॉप होगा, आई ए, उसमें से आपका I one I to दोनों करंट माइनस हो जाएंगे, तो I one I A minus I one minus I two multiply by R two. इसी तरह से थर्ड में क्या होगा, I A minus I one minus I two minus I three. इसको आप फिर से आप एक बार सर्किट बना करके नोट करोगे जब आपको अच्छे से ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब रिंग टाइप में आप क्या पुट कर दोगे, इन रिंग टाइप आपको पता है कि V A minus V D is equal to क्या है, जीरो, यानी कि वी ए वी डी के क्या है, इक्वल है। तो इस यहाँ पे जो इक्वेशन आ रही है V A minus V D, इसमें आप सिंपली क्या पुट कर दोगे, जीरो पुट कर दोगे। तो यहाँ पे भी क्वेश्चन वही बनेगा, आपसे यही पूछा जाएगा कि यहाँ पे मिनिमम वोल्टेज का नोड कौन सा है। बट सिंप्लीफिकेशन क्या हो गया, वी ए वी डी क्या है, आपस में कनेक्टेड हैं, और जब दो वोल्टेज नोड आपस में कनेक्ट हो जाते हैं तो इससे क्या समझ में आता है, और उन दोनों नोड के बीच में कोई टैपिंग भी नहीं है तो क्या पता चलता है कि दोनों नोड की वोल्टेज क्या है, सेम है, ठीक है। तो ये आपके पास हो जाता है। अब इसकी रिंग और सोर्स जो हमने देखे अभी, उसकी एप्लीकेशंस क्या हैं। रिंग देखा, source end from both end देखा, इन दोनों के क्या एडवांटेज, एडवांटेज क्या है इनके। मोस्टली केसेस में आपके इस तरह के कनेक्शंस होते हैं, रिंग या source end from both end वाले कनेक्शन ही आपको मिलेंगे। तो एडवांटेज क्या होगा, एक तो रिलायबल पावर सप्लाई, क्योंकि अगर एक तरफ से सप्लाई ऑफ भी हो जाती है दूसरी तरफ से आपको सप्लाई प्रॉपर मिल जाएगी। तो रिलायबल क्या है यहाँ पे, पावर सप्लाई है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपके पास, यहाँ पे नियरली यूनिफॉर्म वोल्टेज है, क्योंकि अब आपको पता चल गया कि अगर रेडियल सिस्टम होता तो जितना आप जितनी दूर कनेक्शन होता उतनी ही वोल्टेज कम होती जाती, बट ऐसा यहाँ पे नहीं होता है इन दोनों केसेस में। यहाँ पे आपको नियरली इक्वल वोल्टेज मिलेगी। नियरली इक्वल यूनिफॉर्म वोल्टेज का मतलब है कि कोई ना कोई नोड तो होगा जहां पर मिनिमम वोल्टेज आएगी, बट अब आपका ये सिस्टम खत्म हो जाएगा कि आप जितना दूर जाओगे लाइन से वहां पे आपको कम वोल्टेज मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे दोनों तरफ से क्या है, वोल्टेज सप्लाई अवेलेबल है। अब यहाँ पे एक डिसएडवांटेज है, डिसएडवांटेज जो है हर चीज़ के दोनों पहलू होते हैं, एडवांटेज भी डिसएडवांटेज भी। तो डिसएडवांटेज आपको समझ में आ ही गया होगा कि रेडियल में सिंगल लाइन थी, यहाँ पे लाइन इंक्रीज हो चुकी है, तो जितनी ज़्यादा लाइन्स होंगी, सिंपल लाइन, सिंपल वर्ड में बोल सकते हैं more line more power loss, ठीक है। ये इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो गए। तो ये आज हमने देखा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, उसमें मैंने आपको थ्योरेटिकल पोर्शन ही बता दिया है और आपका जो नेटवर्किंग का पोर्शन बनेगा वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ से जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वो आपके मोस्टली कैसे पूछे जाते हैं, मिनिमम वोल्टेज नोड के ऊपर जो आपका क्वेश्चन है वो बन सकता है, तो वो आपको याद रखना है। आज के लेक्चर में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है, आपका मिनिमम नोड कैसे निकाला जाता है।
मिनिमम लोड वोल्टेज कैसे फाइंड आउट की जाती है, नेटवर्किंग के थ्रू हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। सिंपली हमने के वी एल यूज़ किया है और कुछ नहीं लगाया है यहाँ पे। तो इसके न्यूमेरिकल सेगमेंट वन की एंडिंग में हम देख लेंगे। और नेक्स्ट लेक्चर में जो हम देखने वाले हैं वो है आपका पावर लाइन परफॉर्मेंस की बात करेंगे हम, कि किस तरह से हाई वोल्टेज, क्यों हम जितनी ज़्यादा हाई वोल्टेज पे जा रहे हैं, क्योंकि मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि हम पहले two hundred, two, two hundred, four hundred, seven sixty five और हम ग्यारह सौ तक जा रहे हैं, फिर टू थाउजेंड के वी की लाइन तक भी जा रहे हैं। तो इतनी हाई वोल्टेज की लाइन पे जाने के क्या फ़ायदे हैं, हाई वोल्टेज में ट्रांसमिट करने के क्या एडवांटेजेस हैं, तो वो आपके आएंगे पावर लाइन परफॉर्मेंस में। So thank you.